नमस्ते, मैं Dr. Somveer Arya आप सभी योग जिज्ञासुओं का स्वागत करता हूँ योग दर्शन की व्याख्यान माला के इस कार्यक्रम में। आज हम बात करेंगे विभूति पाद के 19वें सूत्र की, जिसमें मुख्य रूप से दूसरे के चित्त में ज्ञान, ज्ञान में संयम के प्रतिफल को बताया गया है। मुख्य रूप से कि जब हम ज्ञान में संयम करते हैं, दूसरे के ज्ञान में संयम, दूसरे के ज्ञान में हम यदि संयम करते हैं तो किस प्रकार की सिद्धि की प्राप्ति होती है, चलिए जानते हैं सूत्र के माध्यम से। प्रतस्य परचित ज्ञानम, यानी कि जब दूसरे के ज्ञान में हम संयम करते हैं तो उससे दूसरे के चित्त का हमें ज्ञान हो जाता है। बिल्कुल सिंपल सा सूत्र है, प्रतस्य परचित ज्ञानम। जब प्रत्यय क्या होता है, ज्ञान अथवा जानकारी, जिससे जानकारी हो, जो ज्ञान करवाए या जानकारी कराए, जो बोध करवाए, जिससे चीजों का पता चलता है, उसको हम प्रत्यय बोलते हैं। तो प्रत्यय, प्रत्यय यानी कि प्रत्यय में, यानी कि उस ज्ञान में संयम करने से, यानी कि प्रत्यय यानी कि उस ज्ञान में या उस जानकारी में या उस जो बोध करवाने वाली जो चीज है उसमें हम यदि, यानी कि उसके ज्ञान में हम संयम करते हैं तो पर यानी कि दूसरे के चित्त का हमें ज्ञान हो जाता है। तो ये पूछा जा सकता है कि दूसरे के चित्त का ज्ञान किसमें संयम करने से होता है, तो दूसरे के ज्ञान में यदि संयम करता है, यानी कि दूसरे के ज्ञान में धारणा ध्यान समाधि के साथ एकाग्र होकर के एक लक्ष्य के साथ यदि उसका संयम का प्रयोग करता है कोई साधक, तो उसके चित्त का ज्ञान उसको हो जाता है। ये भी पूछा जा सकता है कि ज्ञान में संयम का प्रतिफल क्या कहा गया है, तो ज्ञान में जो संयम करता है उसका प्रतिफल क्या है, दूसरे के चित्त का ज्ञान हो जाता है। तो इस सूत्र में यह कहा गया, यानी कि उसके चित्त यानी कि जो उसके संस्कारों का जो संग्रह है, यानी कि जो उसके जो थॉट्स का जो बैंक है, थॉट्स बैंक है, उसका ज्ञान उसको हो जाता है। कि लेकिन अगले ही सूत्र में कहा गया कि विषयों से रहित होता है वो, उसकी व्याख्या हम 20वें सूत्र में करेंगे, इसमें नहीं करेंगे। तो 20वें सूत्र में क्या कहा गया है उसको जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए। और उन्नीसवें सूत्र, उन्नीसवें सूत्र आपको कैसा लगा इसके बारे में भी जरूर लिखिए। और जल्द ही 20वें सूत्र को लेकर के आपके सामने प्रस्तुत होंगे, जिसमें इस, इसी सूत्र को और अच्छे तरह से व्याख्या, व्याख्यात किया है कि किस प्रकार से जब चित्त का ज्ञान होता है लेकिन वो कैसे विषयों से रहित होता है, उसकी व्याख्या हम अगले सूत्र में करेंगे। तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद। नमस्ते।